कैसे हैं बच्चे आप लोग? आज हम आपको एक अच्छी सी कहानी सुनाएँगे। कहानी का नाम है हथौड़ा और चाबी। आइए सुनते हैं कहानी में क्या क्या है। शहर में एक ताले वाले की दुकान पर अनेकों तालों, चाबियों और विभिन्न औजारों के बीच एक मोटा हथौड़ा भी था, जो तालों को तोड़ने के काम आता था। हथौड़ा रोजाना देखता कि छोटी छोटी चाबियों से बड़े बड़े ताले तो क्षण भर में खुल जाते हैं, जबकि मुझे उनको खोलने के लिए अनेकों जोरदार प्रहार करने पड़ते हैं। आखिर एक दिन हथौड़े ने चाबी से पूछा, बहन, आखिर ऐसा क्यों होता है? तब चाबी ने हथौड़े से कहा, भाई, मैं ताले को खोलने के लिए प्रेम पूर्वक उसके हृदय में प्रवेश करती हूँ और फिर उससे विनम्रता से निवेदन करती हूँ तो वो ताला खुल जाता है। जबकि हथौड़ा क्या करता है? वो उसमें प्रहार करता है। तो चाबी आगे कहती है, यदि हम किसी से प्रेम, विनम्रता और सौहार्द पूर्वक व्यवहार करेंगे तो वह ताले के समान ही आसानी से खुल जाएगा, और यदि हम कठोर बने रहे तो हथौड़े के समान ही हमें उसके लिए प्रयास करने पड़ेंगे। तो कैसे लगी बच्चों आपको ये कहानी? अच्छी लगी ना? चलिए आगे देखते हैं कहानी में क्या-क्या प्रश्न उत्तर होते हैं। पहला प्रश्न है, हथौड़ा किस धातु से बना होता है? तो बच्चों, हथौड़ा किस धातु का बना होता है? हथौड़ा सामान्यतः लोहे से बना होता है। प्रश्न दूसरा है, लोहे की चीज़ें किसके द्वारा बनाई जाती हैं? तो कौन बनाता है लोहे के जो औजार वगैरह होते हैं? तो लोहे की चीज़ें लोहार के द्वारा बनाई जाती हैं। प्रश्न तीन है, हथौड़े का प्रयोग किन किन कार्यों के लिए किया जाता है? तो आप हथौड़े का प्रयोग अपने घरों में किन किन कार्यों के लिए करते हैं? हम हथौड़े का प्रयोग चीज़ों को तोड़ने के लिए करते हैं, और कहीं पर कील अगर हमें ठोकनी होती है तो उसके लिए हम हथौड़े का प्रयोग करते हैं। तो इन सभी कार्यों के लिए हथौड़े का प्रयोग किया जाता है। यदि आपको ताला खोलने के लिए हथौड़ा और चाबी दी जाए तो आप किसका प्रयोग करेंगे? जाहिर सी बात है, हम हथौड़े का प्रयोग तो ताला खोलने के लिए नहीं करेंगे, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा ताकत लगती है। तो हम उत्तर क्या लिखा है देखिए, यदि हमें ताला खोलने के लिए हथौड़ा और चाबी दी जाए तो हम चाबी का प्रयोग करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्न के विलोम शब्द लिखिए। दिन का विलोम क्या होता है बच्चों? हाँ, रात होता है। विनम्र का अविनम्र या कठोर। खोलना का बंद करना। मोटा का विलोम पतला, और तोड़ना का विलोम जोड़ना।
तो अब आपके लिए एक गृह कार्य है। आप लोग क्या करेंगे? आप सोचिए कि अगर आपके घर में कोई ताला है और आप उसे चाबी से खोल रहे हैं और अचानक चाबी उस ताले में फंस जाती है तो फिर आप उस चाबी को कैसे निकालेंगे? तो आपने क्या करना है, आपने उस चाबी को निकालने की जो विधि आपके दिमाग में आ रही है कि किस तरह से हम चाबी को हथौड़े से बाहर निकालेंगे, वो पूरी विधि अपने शब्दों में अपनी कॉपी में लिखनी है और सुंदर अक्षरों में लिखनी है। उसके बाद अपने अध्यापक जी के पास व्हाट्सएप से उसकी फ़ोटो खींच के भेजनी है, जिससे कि सबको पता चल चल सके कि आपने कौन सा उपाय सोचा। तो आपको कहानी भी अच्छी लगी होगी और उस पर आधारित प्रश्न उत्तर भी अच्छे लगे होंगे। चलिए बच्चों, thank you.